Good morning students, I am Tanuja Bisht for class UKG and today we are going to learn subject Hindi बच्चों हम उंकी मात्रा पढ़ रहे हैं और आज हम खुछ नए सब सीखेंगे और चित्रों को देखेंगे ठीक है? आप चित्र देखेंगे और पिर हम उसको उस सब्द को लिखेंगे इसमें उंकी मात्रा लगती है ठीक है? ये किस चित्रा से उच्चित्र है? सूरज का तो हम यहां पाई क्या लिखेंगे? सूरज क्या लिखेंगे बच्चों? सूरज सौ लिखेंगे सौ में बड़ी कुप की मांतरा लगाएंगे फिर रॉ लिखेंगे फिर जॉ लिखेंगे ठीठ है बच्चो ये क्या लिखा हमने सूरज और इसको हम मिला लेंगे ये हो गया है सूरज ठीठ है बच्चो इसको हम थोड़ा सी और बड़ा करेंजी ये मांतरा लगी और आरेट इस चित का चित्रे है फूल का इस चित्रे है फूल का तो हम यहाँ आपा लिखेंगे फूल फूल लिखेंगे और मैं बड़े उखी मांतरा लगाई विए फूल का बच्चो ये यहाँ पर लिखेंगे लग और इको लिखेंगे ये होगिया फूल ये कहली कौंसा समय होगिया? फूल का और इस चित्रे है फूल का हाँ न? मूली तो यहाँ आपा मूली लिखेंगे मॉली पें मॉमें बड़ी की मातरा लगाएंगे फिल लॉ लिखेंगे और फिल लोमें बड़ी मातरा लगाएंगे एक हो गया मूली क्या हो गया बंच्छो? मूली और फिर उसके बाद हम लिखेंगे है चुहा एक innा ये की चित्रे है चुहे का हाँ न? तो हम लिखेंगे चुहा ठीक हा बंच्छो? चॉ लिखेंगे चौ लिखेंगे चौ में ब creator लगाएंगे फिर हौ लिखेंगे है न हो में आखी लगाएंगे यह हो गया है, चूहा क्या हो गया बुच्चू चूहा है न अब लिटे अब लिखना कम्प्लीट कर दिया अब चूहा किसी का नितर है सूरज का, तो यहाँ पर हमने लिखा यह मूली, दिख री ने आपको, मूली, तो यहाँ पर हमने लिखा मूली, है ना बच्चो, मौली का लो में बड़ी उखी मात्रा, पिलाली का लो में बड़ी उखी मात्रा, यह हो गया मिला के मूली, इसे परकार से एक चूहे का चितर है, और यहां हमने सबने रिखा चूहा, तो चौरी का चौह में बड़ी उखी मात्रा लगाए, तो यह हो ग तो भी इसे परकार से एक तरब चित्र बनाएंगे और दूसरी तरब उनके नाम निखेंगे तो हमको चित्र देकर पढ़ना भी आएगा और निखना मी आजाएगा ओके थेंक्यू